आज मैं आपके सामने maths का एक क्वेश्चन लेकर आई हूँ। क्वेश्चन क्या कह रहा है, सिंप्लीफाई this fractions. आप देख सकते हैं कि ये क्वेश्चन दिया हुआ है, इसमें ये पूरा टर्म जो है ये न्यूमरेटर है, ठीक है, और ये पूरा जो टर्म है ये डिनोमिनेटर है। तो ये एक फ्रैक्शंस है और इसमें न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में आप देखेंगे पावर लगा हुआ है, ठीक है। तो इसको हम लोग सिंप्लीफाई करना है, बिल्कुल सिंपल फॉर्म में इसका आंसर आना चाहिए। तो चलिए क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले मैं ये जो डिवाइड वाला जो साइन है ना, इसको मैं ब्लैक कलर से कर दूं, ठीक है। ये है हमारा। तो यहाँ पर एक एक टर्म न्यूमरेटर में जो एक एक टर्म है ना, उसको हम अलग से पहले सिंप्लीफाई करेंगे। जैसे यहाँ पर पहला टर्म क्या है, 18 का पावर 6, इसको अलग से सॉल्व करेंगे, फिर इसको अलग से सॉल्व करेंगे, फिर इसको अलग से सॉल्व करेंगे, फिर इसको अलग से सॉल्व करेंगे। उसी तरीके से डिनोमिनेटर में भी ये सब जो है, देखिए ये तो सिंपलेस्ट फॉर्म है क्योंकि 3 देखिए प्राइम नंबर है, यहाँ पर बेस 2 है, ये प्राइम नंबर है, तो ये नहीं होगा सिंप्लीफाई, ये सिंप्लीफाई करेंगे। तो अलग अलग जो भी वर्ड्स है, जो बेस है, उनको जो बेस के साथ जो पावर लगा है उनको हम पहले सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हम 18 का पावर 6, ये जो दिया है टर्म, इसको सॉल्व करते हैं। ये क्या दिया हुआ है, 18 का पावर 6, तो इसको चलिए सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे 18 का हम प्राइम फैक्टराइजेशन निकालेंगे। तो 18 को हम क्या लिख सकते हैं, 2.3.3। आप इसको इंटू कीजिए, two three six, six three eighteen, eighteen के बराबर होता है। अब इस पर पावर ये 6 लगा है तो ऐसे होल ब्रैकेट लगा के पावर 6 लगाइए, इक्वल टू, अब ये देखिए 2 है, 2 लिखिए डॉट, यहाँ पे देखिए 3 जो है 2 बार है, तो 3 को हम क्या लिखेंगे, 3 का पावर 2 ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, पावर 6 लगा है तो ऐसे होल ब्रैकेट लगा के पावर 6 लगा दीजिए, ठीक है, इक्वल टू। अब यहाँ पर देखिए फॉर्मूला लगेगा कौन सा, कि अगर ए डॉट बी है और उस पर पावर आपका एम लगा है तो ये ब्रैकेट खोलेंगे तो ये पावर एम ए पर भी लगेगा, डॉट बी पर भी ये पावर एम लगेगा। तो यहाँ कंपेयर कीजिए, इसको आप पूरे को आप ए मानिए और इस पूरे को आप बी मानिए, ठीक है, इसको ए मानिए, इसको बी मानिए, ठीक है, और ये जो पावर 6 है इसको एम मानिए। तो आप देखेंगे ये बिल्कुल इसी फॉर्मेट में है। तो जब आप फॉर्मूला लगाएंगे तो क्या है, ए का पावर एम, ए हमारा क्या है 2 है और एम क्या है, एम हमारा 6 है, डॉट ये क्या है, बी का पावर एम, तो बी हमारा क्या है, 3 का पावर 2 है, देखिए 3 का पावर 2 ये पूरा बी है और इस पर एम लगा है तो एम हमारा क्या है, ये 6 है, तो ऐसे होल ब्रैकेट लगा के पावर 6 लगा दीजिए। तो ये हो गया हमारा ए का पावर एम और ये हमारा हो गया बी का पावर एम, ठीक है, इक्वल टू, अब ये देखिए ये क्या हो जाएगा, 2 का पावर 6 डॉट, अब इसको समझिए ये क्या है, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, 3 का पावर 2 है और यहाँ पे होल ब्रैकेट लगा के अगेन पावर 6 दिया है। तो यहाँ कौन सा फॉर्मूला लगेगा कि अगर x का पावर m है और होल ब्रैकेट लगा के एक और पावर n दिया है तो ये बराबर होता है x और ये दोनों पावर m और n into हो जाएंगे। तो कंपेयर कीजिए तो ये 3 आपका x है और 2 आपका m है और 6 आपका n है। तो यहाँ पर 3 है और इस पर दो पावर, एक 2 है और ये 6 है, तो ये दोनों पावर इंटू हो जाएंगे। तो लिखिए 3 और ये 2 और ये 6 दोनों इंटू कर दीजिए तो 2 और 2 और डॉट 6 ऐसे लिख दीजिए, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, 2 का पावर 6 डॉट 3 का पावर 6 2 जा ये क्या हो जाएगा, सिक्स टू जा ट्वेल्व हो जाएगा। तो हमने क्या देखा कि एटीन का पावर सिक्स जो है इसको हमने सॉल्व किया तो क्या आया, टू का पावर सिक्स डॉट थ्री का पावर ट्वेल्व, ठीक है। इसको हम ब्लैक कलर के अंदर सर्कल करके रख देते हैं, ठीक है। ये हुआ। अब हम ये वाला टर्म सॉल्व करेंगे, क्या है ये देखिए 54 का पावर माइनस थ्री। अब इसको अलग से सॉल्व कीजिए, तो मैं पेज ऊपर करती हूँ। क्या है 54 का पावर, यहाँ है 54 का पावर माइनस थ्री, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए 54 क्या है, एक कंपोजिट नंबर है, तो इसका हम प्राइम फैक्टराइजेशन निकालेंगे। तो प्राइम फैक्टराइजेशन निकालेंगे तो नाइन सिक्स या फिफ्टी फोर होता है, क्या होता है नाइन सिक्स या फिफ्टी फोर, तो नाइन को थ्री डॉट थ्री लिख सकते हैं, नाइन और फिर थ्री टू जा सिक्स, तो आप इसको इंटू करिए, थ्री टू जा नाइन, नाइन टू जा एटीन और एटीन थ्री जा फिफ्टी फोर। तो ये फिफ्टी फोर का एलसीएम हमने निकाला तो ये आया, और इस पर पावर क्या लगा है, माइनस थ्री लगा है, लगा दिया हमने इक्वल टू। अब यहाँ पे देखिए थ्री कितने बार आ रहा है, तीन बार, कितनी बार आ रहा है, तीन बार, तो इसको हम थ्री का पावर थ्री ऐसे भी लिख सकते हैं डॉट टू। अब इस पर क्या है, होल ब्रैकेट लगा के पावर क्या दिया है, माइनस थ्री। और अभी मैंने इसके पहले फॉर्मूला बताया था, क्या बताया था कि अगर ब्रैकेट के अंदर कोई नंबर दिया उनके बीच में डॉट का साइन है और पावर थ्री लगा हुआ है, मतलब पावर लगा हुआ है ब्रैकेट के बाहर, तो जब ये ब्रैकेट खोलेंगे तो ये पावर माइनस थ्री इसके साथ भी लगेगा और टू के साथ भी लगेगा। तो ब्रैकेट खोलते तो पहले थ्री का पावर थ्री लिखिए, अब ये माइनस थ्री पावर इसमें ऐसे लगा दीजिए, डॉट टू का पावर फिर ये माइनस थ्री, यानी कि ये माइनस थ्री जो है ना दोनों में लगेगा, इस पर भी लगेगा थ्री का पावर थ्री में भी और टू पर भी लगेगा। तो ये मैंने हमने लगा दिया यहाँ पर, तो ये क्या हो जाएगा इक्वल टू थ्री। अच्छा मैंने एक और फार्मूला बताया था कि अगर ये ये पावर, ये क्या है थ्री पर ये पावर थ्री है, ये भी पावर है, तो क्या हो जाएंगे दोनों पावर आपस में इंटू हो जाएंगे। मैंने फॉर्मूला बता दिया है पहले वाले में, इसमें बताया था ना एटीन के पावर सिक्स में। तो यहाँ पर ये दोनों पावर थ्री और माइनस थ्री इंटू हो जाएंगे, तो थ्री थ्री जा माइनस नाइन, क्योंकि माइनस साइन लगा है डॉट, और ये क्या है टू का पावर माइनस थ्री। तो हमने क्या देखा कि फिफ्टी फोर पर जो पावर माइनस थ्री लगा इसको सॉल्व किया तो आया है थ्री का पावर नाइन डॉट टू का पावर माइनस थ्री। इसको भी हम ब्लैक कलर में सर्कल करके रख देते हैं, ठीक है। और हमारा क्या था न्यूमरेटर में एक और टर्म क्या था हमारा था एट का पावर माइनस सिक्स, इसको भी सॉल्व कर लीजिए। तो देखिए एट का पावर माइनस सिक्स कैसे लिखेंगे, एट को हम अगर पावर में लिखना चाहें तो टू का पावर थ्री लिख सकते हैं एट की जगह। अब इस पर पावर ये माइनस सिक्स लगा हुआ है तो ऐसे होल ब्रैकेट लगा के पावर माइनस सिक्स लगा दीजिए इक्वल टू। अभी मैंने फॉर्मूला बताया कि ये भी पावर है थ्री और माइनस सिक्स भी पावर है, तो ये दोनों पावर आपस में इंटू हो जाएंगे, तो टू और थ्री और माइनस सिक्स इंटू कीजिए तो थ्री सिक्स एटीन विथ माइनस साइन। ये आपको समझ में आ गया। तो हमारे पास क्या आया, एट का पावर माइनस सिक्स जो है ये आया टू का पावर माइनस एटीन, ठीक है। इसको दूसरे कलर से सर्कल करके रख देते हैं, ठीक है। अच्छा न्यूमरेटर में और हमारा क्या था, था सिस्टम थर्टी सिक्स का पावर टू, ठीक है, इक्वल टू। अब देखिए थर्टी सिक्स का एलसीएम निकालिए तो क्या होगा, three dot three two dot two, थ्री थ्री जा नाइन, नाइन टू जा एटीन, एटीन टू जा थर्टी सिक्स, ठीक है। ये वो सबको इंटू करेंगे थर्टी सिक्स आएगा। अब इस पर पावर टू लगा है तो होल ब्रैकेट लगा के पावर टू लगाइए, इक्वल टू थ्री यहाँ पर कितने हैं, दो बार, तो थ्री का पावर टू लिखिए, डॉट टू यहाँ पर कितने बार है, दो बार, तो टू का पावर टू लिखिए। अब होल ब्रैकेट लगा के ये वाला पावर टू यहाँ लगा दीजिए, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए बीच में डॉट है और एक ये टर्म है, दूसरा ये टर्म है, तो जब ब्रैकेट खोलेंगे तो ये पावर टू इन दोनों में लगेगा। तो जब ब्रैकेट खोलेंगे तो पहले ये टर्म लिखिए थ्री का पावर टू, अब इसमें ये वाला पावर लगेगा, तो ऐसे होल ब्रैकेट लगा के पावर टू लगाइए। फिर क्या है, डॉट डॉट लगाइए, फिर अब ये वाला टर्म लिखिए टू का पावर टू, फिर ये पावर टू जो है इसके साथ होल ब्रैकेट लगा के लगा दीजिए, ठीक है। इक्वल टू, मैंने आपको फॉर्मूला बताया था कि ये दोनों पावर है टू और ये तो दोनों इंटू हो जाएगा, टू टू जा फोर डॉट टू, यहाँ पर ये भी पावर है तो ये भी इंटू हो जाएगा, टू टू जा फोर। तो हमारे पास क्या आया, पेज को थोड़ा ऊपर करते हैं, <clears throat> हमारे पास क्या आया कि थर्टी सिक्स का पावर टू है, इसको सॉल्व किया, सिंप्लीफाई किया तो आया थ्री का पावर फोर और यहाँ पर क्या आ रहा है, टू का पावर फोर आ रहा है, ठीक है। तो जब आप इसको थ्री को चार बार इंटू करेंगे, टू का पावर फोर इंटू करेंगे तो यही चीज आ गई, सब आपस में बराबर है, बस इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई किया गया है। तो ये आया हमारे पास। अब चलिए डिनोमिनेटर की तरफ, तो डिनोमिनेटर में हमारा था पहला टर्म ट्वेंटी फोर का पावर माइनस टू, तो इसको सॉल्व कीजिए। तो ट्वेंटी फोर का एलसीएम लीजिए और इसके ऊपर पावर लगा है माइनस टू, ट्वेंटी फोर का एलसीएम क्या होगा, सिक्स फोर ट्वेंटी फोर होता है तो टू, टू, टू थ्री सिक्स, फिर टू डॉट टू, तो देखिए टू थ्री सिक्स और टू टू जा फोर, ट्वेंटी फोर हो गया। अब इस पर पावर क्या लगा, निगेटिव माइनस टू, ठीक है, इक्वल टू। अब यहाँ पे देखिए टू कितनी बार आ रहा है, एक दो तीन, तीन बार आ रहा है, तो टू का पावर थ्री हम ऐसे लिख सकते हैं, फिर क्या है डॉट थ्री। अब इस पर पावर क्या लगा, माइनस टू। अब जब हम ब्रैकेट खोलेंगे तो टू का पावर थ्री में भी ये पावर लगेगा और थ्री पर भी ये पावर माइनस टू लगेगा। तो पहले टू का पावर थ्री लिखिए, उसके बाद ये पावर लगाना है तो ऐसे होल ब्रैकेट लगा के पावर लगाइए, डॉट। अब ये थ्री लिखिए और इस पर ये पावर माइनस टू लगाइए। ये आपको समझ में आए तो ये क्या हो जाएगा, टू। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ये थ्री और माइनस टू ये दोनों पावर ये इंटू हो जाएगा, तो थ्री टू या six with negative sign dot three का पावर ये क्या है, माइनस टू। ये आपको समझ में आया। तो हमारे पास ट्वेंटी फोर का पावर, ट्वेंटी फोर का पावर माइनस टू किसके बराबर आया है, टू का पावर माइनस सिक्स डॉट थ्री का पावर माइनस टू। तो इसको भी ब्लैक कलर में रख दीजिए, ठीक है। अच्छा, और डिनोमिनेटर में हमारा क्या टर्म था, हमारा था ट्वेंटी सेवन का पावर फाइव, ये है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ट्वेंटी सेवन को अगर हम पावर में लिखना चाहें तो थ्री का पावर थ्री लिख सकते हैं, ठीक है। अब इस पर पावर फाइव लगा है तो होल ब्रैकेट लगा के पावर फाइव लगाई, तो ये क्या हो जाएगा थ्री और फाइव थ्री जा क्या हो जाएगा, इसको इंटू कर दीजिए फाइव और थ्री तो थ्री का पावर फिफ्टीन होगा। तो हमारे पास क्या आया, ट्वेंटी सेवन का पावर फाइव जो है इसको सिंप्लीफाई किया तो थ्री का पावर फिफ्टीन आया, ठीक है। इसको दूसरे कलर से सर्कल में रख देते हैं। तो हमने सारे टर्म को सिंप्लीफाई कर दिया जो भी न्यूमरेटर में थे। अब हम यहाँ पर क्वेश्चन लिखते हैं। क्वेश्चन हमारा क्या था, क्वेश्चन था यहाँ हमारा एटीन का पावर सिक्स डॉट फिफ्टी फोर का power minus three dot eight का power minus six dot thirty six का पावर टू अपॉन और क्या था ट्वेंटी फोर का power minus two dot three का power minus six dot two का power minus four dot twenty seven का पावर फाइव, ये था। और जिसमें हमने इसको अलग से सॉल्व किया, इसको अलग से सॉल्व किया, इसको भी, इसको भी, और नीचे डिनोमिनेटर में ये सॉल्व किया है और ये सॉल्व किया है, और इसको नहीं किया क्योंकि ये ऑलरेडी थ्री और टू क्या प्राइम नंबर है, ठीक है, तो ये ऐसे ही रहेगा, ठीक है। तो अब जो जो चीज़ भी आया है मैं यहाँ पर सामने इसके लिख देती हूँ, ठीक है। यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर मैंने सब लिख दिया है, ठीक है। अब हम इसको चलिए अब इसकी जगह सब रखते हैं जो भी हमने सिंप्लीफाई किया है, ठीक है। यहाँ से मैं ये इसको इरेज कर दूँ इस तरीके से, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन अब इसको आगे बढ़ते हैं। देखिए आगे क्या करना है, यहाँ पर हमको 18 का पावर सिक्स, इसकी जगह क्या लिखेंगे हम, ये लिखेंगे, क्या लिखेंगे टू का पावर सिक्स डॉट थ्री का पावर ट्वेल्व। फिर ये क्या है फिफ्टी फोर का पावर माइनस थ्री, तो इसकी जगह हम ये लिखेंगे क्या है थ्री का पावर माइनस नाइन डॉट टू का पावर माइनस थ्री। फिर ये क्या है एट का पावर माइनस सिक्स, इसकी जगह हम लिखेंगे टू का पावर माइनस एटीन। फिर ये क्या है थर्टी सिक्स का पावर टू, इसकी जगह हम क्या लिखेंगे थ्री का पावर फोर डॉट टू का पावर फोर। फिर अपॉन, अभी देखिए ट्वेंटी फोर का पावर माइनस टू क्या है, ये आया है, क्या है टू का पावर माइनस सिक्स डॉट थ्री का पावर माइनस टू। फिर ये क्या है थ्री का पावर माइनस सिक्स, तो ये तो ऐसे ही रहेगा। फिर क्या बच रहा है, ये बच रहा है टू का पावर माइनस फोर डॉट, अभी ट्वेंटी सेवन का पावर फाइव क्या है थ्री का पावर फिफ्टीन। ये सब हम लोगों ने लिख दिया, ठीक है। अब पेज ऊपर करते हैं। अब यहाँ पर जितने बेस टू वाले हैं उनको एक साथ लिखते हैं। बेस टू वाले क्या है, एक ये है बेस टू, देखिए ये बेस टू है ना, और क्या है एक ये है बेस टू वाला, और एक ये बेस टू वाला टर्म है, और एक ये, इनको एक साथ लिखिए। तो क्या लिखेंगे टू का पावर सिक्स, फिर क्या है डॉट टू का पावर माइनस थ्री डॉट ये क्या है टू का पावर माइनस एटीन, फिर ये क्या है डॉट टू का पावर फोर। इनको एक साथ लिख दिया है डॉट। अब थ्री का पावर को एक साथ लिखेंगे, थ्री का पावर वाला कौन सा है, ये है, ये है और ये है। क्या है पहला थ्री का पावर ट्वेल्व डॉट थ्री का पावर माइनस नाइन डॉट और ये क्या है थ्री का पावर फोर, इस तरीके से लिख दिया, ठीक है। अब अपॉन, अब देखिए नीचे भी वही करेंगे, टू का बेस टू वाला कौन सा है, एक ये है और एक ये है, तो लिखिए इसको टू का एक साथ लिखिए टू का power minus six dot two का power minus four whole bracket close. अब थ्री वाला कौन सा पावर है, ये है, ये है और ये है। तो पहला क्या है थ्री का पावर माइनस टू, दूसरा क्या है थ्री का पावर माइनस सिक्स डॉट और ये क्या है थ्री का पावर फिफ्टीन, इस तरीके से लिख दिया, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए बेस टू वाला, देखिए आप यहाँ पे देखिए बेस टू वाला ये, ये मैंने पूरा ब्रैकेट में लिख दिया, ये देखिए बेस टू वाला टर्म ये है, सब ब्रैकेट में है, आप देख सकते हैं सबके बेस सेम है, सब में बेस सेम है और डॉट का साइन लगा है, तो आपने पढ़ा होगा पावर एंड एक्सपोनेंट में कि अगर बेस सेम रहता है, जैसे x का पावर m है डॉट x का पावर n है इक्वल टू x का पावर बेस अगर सेम है तो पावर ऐड हो जाते हैं, अगर बीच में इंटू और बेस सेम है, देखिए बेस x x है तो पावर ऐड यानी कि m plus N. अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर बेस सेम है सब जगह, तो बेस सेम है तो पावर ऐड हो जाएगा। पावर मतलब क्या, ये six minus three minus eighteen और फोर ये सब ऐड हो जाएंगे। तो कैसे लिखेंगे, टू लिखिए और सारे पावर ऐड कर दीजिए। क्या है, सिक्स है, देखिए पहला पावर सिक्स है प्लस दूसरा क्या है माइनस थ्री, तो माइनस थ्री पावर निगेटिव है तो ब्रैकेट में लिखिए, फिर प्लस, फिर क्या है माइनस एटीन, तो माइनस एटीन है तो ब्रैकेट में लिखिए, फिर प्लस ये इसका पावर क्या है फोर। ये आपको समझ में आया। फिर ये डॉट है, ये डॉट लगाइए। उसी तरीके से यहाँ पर भी देखिए बेस सेम है, थ्री थ्री है, तो पावर, पावर सब ऐड हो जाएंगे, यानी कि ये पावर माइनस नाइन और ये फोर सब ऐड हो जाएंगे। तो लिखिए थ्री, इस पर पावर क्या है ट्वेल्व प्लस ये देखिए माइनस नाइन है तो ये निगेटिव है तो ब्रैकेट में लिखिए प्लस और ये क्या है फोर है। ये आपको समझ में आया। अपॉन उसी तरीके से नीचे भी करेंगे, टू लिखिए, देखिए बेस सेम है तो पावर यानी कि माइनस सिक्स और माइनस फोर ऐड हो जाएंगे। तो ये देखिए माइनस सिक्स है तो माइनस सिक्स लिखिए प्लस इसका इस पर क्या है निगेटिव पावर है माइनस फोर तो ब्रैकेट में लिखिए, फिर डॉट, यहाँ पर भी देखिए बेस सेम है थ्री थ्री है तो पावर यानी कि माइनस टू माइनस सिक्स और फिफ्टीन सब ऐड हो जाएंगे। तो लिखिए थ्री, फिर पावर माइनस टू प्लस, अब इसका पावर माइनस सिक्स है तो ब्रैकेट में लिखिए प्लस ये देखिए क्या है फिफ्टीन। ये आपको समझ में आया। तो आप देख सकते हैं क्वेश्चन धीरे धीरे छोटा होता चला जा रहा है, सिर्फ पावर एंड एक्सपोनेंट का फॉर्मूला ही यूज हुआ है। तो इक्वल टू टू, अब देखिए इसको सिंप्लीफाई करना है तो ये क्या है सिक्स है प्लस माइनस माइनस थ्री, फिर देखिए प्लस माइनस माइनस एटीन और ये क्या है प्लस फोर। ये आपको समझ में आया। डॉट थ्री, ये देखिए ट्वेल्व और ये प्लस माइनस क्या हो जाएगा माइनस नाइन प्लस फोर। ये आपको समझ में आया। अपॉन अब देखिए टू लिखिए, ये क्या है माइनस सिक्स है और ये plus minus minus four dot three, ये क्या है माइनस टू और ये plus minus minus six plus और ये क्या है फिफ्टीन। ये आपको समझ में आया। तो अब पेज ऊपर करते हैं, ये आया हमारे पास, ठीक है। तो इक्वल टू टू, अब देखिए ये वाला इसको सिंप्लीफाई जस्ट करना है, बॉडमास रूल लगाना है। देखिए ये प्लस सिक्स और ये प्लस फोर, तो सिक्स प्लस फोर टेन, और टेन में से आप थ्री माइनस कीजिए तो क्या आएगा सिक्स और फोर टेन, टेन में से थ्री माइनस किए सेवन आया। अब ये क्या है सेवन माइनस एटीन, तो एटीन में से सेवन माइनस करेंगे तो आपका क्या आएगा इलेवन, क्योंकि एटीन बढ़ा इसलिए निगेटिव साइन, यानी कि ये पूरा टर्म आप सॉल्व करेंगे ना तो ये माइनस इलेवन आएगा, ठीक है। डॉट थ्री, अब इसको सॉल्व कीजिए, बारह में से नौ गया क्या बचा आपका थ्री बचा, थ्री बचा। अब थ्री और फोर क्या हो गया सेवन हुआ, अपॉन, अब इसको सॉल्व कीजिए, टू लिखिए और ये माइनस सिक्स है, minus four, minus minus plus six और फोर टेन हो गया। अब क्योंकि दोनों में निगेटिव साइन इसलिए यहाँ निगेटिव साइन लगेगा। डॉट थ्री, इसको सॉल्व कीजिए, देखिए ये माइनस माइनस प्लस तो माइनस टू और माइनस सिक्स क्या हो गया, माइनस एट और माइनस एट प्लस फिफ्टीन, पंद्रह में से आठ गया क्या बचा, सात बचा, तो थ्री का पावर सेवन आया, ये आया। अब आप यहाँ देख सकते हैं ये और ये कैंसिल हो गया तो क्या बच रहा है, टू का power minus eleven upon two का पावर माइनस टेन, ये बच रहा है इक्वल टू। अब देखिए यहाँ पर फॉर्मूला कौन सा लगेगा कि अगर x का पावर m है और x का पावर n है तो ये बराबर होगा x। मैं इसको इरेज कर दूं क्योंकि यहाँ बेस सेम है तो और डिवाइड है तो पावर आपस में माइनस यानी कि m minus N. यहाँ पर भी आप देख सकते हैं ये बीच में डिवाइड का साइन है, यहाँ पर बेस सेम है टू, इधर भी बेस सेम है, तो ये पावर, ये पावर और ये माइनस टेन आपस में माइनस हो जाएंगे। तो कैसे लिखेंगे, टू लिखिए, फिर ये हमारा क्या है माइनस इलेवन, फिर माइनस देखिए m minus N है तो m हमारा क्या है माइनस इलेवन, फिर क्या है ये माइनस का साइन है माइनस लगाइए, फिर n, n हमारा क्या है निगेटिव में है ना तो ब्रैकेट में लिखेंगे ऐसे, ये हो गया इक्वल टू टू, ये हो गया माइनस इलेवन, अब ये माइनस और ये माइनस प्लस टेन हो जाएगा तो इक्वल टू टू। अब देखिए इसको सॉल्व कीजिए, minus eleven plus ten, eleven में से टेन गया वन बचा, अब क्योंकि इलेवन बड़ा इसका साइन निगेटिव है तो यहाँ निगेटिव माइनस वन होगा, माइनस वन पावर लगा है। तो हमारे पास सब हमने सॉल्व किया तो लास्ट में क्या आ रहा है टू का पावर माइनस वन। तो इसको हम क्या कर सकते हैं, ये माइनस वन क्या है इस पर निगेटिव पावर है, पॉजिटिव कब होगा जब हम इसको वन अपॉन नीचे ले जाएंगे तो ये माइनस साइन हट जाएगा तो सीधे वन हो जाएगा यहाँ पर, तो ये क्या हो जाएगा वन अपॉन टू का पावर वन टू हो जाएगा। तो यहाँ पर कौन सा फॉर्मूला लगा है ये देखिए, ये क्या है अगर एक्स का पावर माइनस एम है तो ये बराबर होता है वन अपॉन एक्स का पावर एम, ये फॉर्मूला इसमें लगा है। आप देख सकते हैं यहाँ निगेटिव एम है, पॉजिटिव कब हुआ जब हम इसको नीचे ले गए वन अपॉन में ले जाएंगे तो माइनस साइन हट जाएगा, तो यही फॉर्मूला लगा है। तो सिंप्लीफाई किया तो हमारा आंसर क्या रहा वन अपॉन टू। तो उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा।